तो आज मैं एक नया देसी D I Y fish pond बनाने जा रहा हूँ। ये pond मेरे बाकी सभी दूसरे यहाँ पर जितने भी पॉन्ड्स हैं सबसे काफ़ी अलग होने वाला है और इसके अंदर मैं जिस मछली को रखने वाला हूँ वो भी काफ़ी अलग और काफ़ी प्यारी होने वाली है। मैं बचपन में जब इस मछली को देखता था तो मुझे काफ़ी मन करता था, काफ़ी शौक था मेरा इस मछली के लिए एक टैंक बनाऊँ। टैंक तो नहीं, मैं pond ही बनाता हूँ ज़्यादातर। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही प्यारा, बहुत ही खूबसूरत pond बना के दिखाने वाला हूँ और उसके अंदर जो मछली डालूंगा वो भी बहुत ही प्यारी और काफ़ी डिफरेंट भी है। इस वाली मछली के ऊपर मैंने काफ़ी रिसर्च किया और काफ़ी जगहों पे इसके बारे में बहुत कुछ पढ़ा भी। फिर उसके बाद मैंने इस मछली को सेलेक्ट किया क्योंकि इस तरह के pond में अलग अलग तरह की मछलियों को रखने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। बहुत कम ही तरह की मछलियाँ इस तरह के पॉन्ड्स में सर्वाइव कर पाती हैं। तो उसी में से ये एक मछली है। ये बहुत हार्डी मछली है, बहुत ही हार्डी fish है। अगर आप इसको हफ्तों तक खाना भी नहीं देंगे तो ये बिना खाना खाए भी रह सकती है और अगर आप ओवर फीड भी करते हैं तो उसमें भी ये काफ़ी अच्छे से रह लेती है। पहले के टाइम में अगर किसी को मछली के ऊपर वीडियो बनाना होता था तो वो एक fish tank सेटअप करवाते थे और उसमें मनचाही मछली रखकर उसके ऊपर वीडियो बनाते थे। लेकिन जब से मैंने इस तरह का देसी D I Y fish pond बनाया है और ये चीज़ वायरल हुआ है, तब से काफ़ी सारे लोगों ने सेम चीज़ कॉपी किया है और D I Y pond बनाया है। मुझे इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन गुस्सा तो इस बात का आता है कि वो same to same same thumbnail डालते हैं, सेम तरह का टाइटल डालते हैं, सेम pond होता है, मछलियाँ भी सेम वही होती हैं जिन मछलियों का मैं मैंने अभी तक pond बनाया है। सेम टू सेम जिन मछलियों को मैं अपने D I Y pond के अंदर रखता हूँ, सेम टू सेम वही मछलियाँ वो भी D I Y pond के अंदर रखते हैं। और सबसे ज़्यादा गुस्सा मुझे इस बात का आता है कि जो उनका थंबनेल होता है, मैंने बहुत सारे लोगों का देखा है, थंबनेल भी एग्जैक्ट सेम टू सेम बनाते हैं, थंबनेल के ऊपर भी सेम टू सेम चीज़ लिखते हैं, कलर भी सेम, सारा कुछ सेम। तो मैं वैसे लोगों के लिए बस यही बोलना चाहूँगा कि भाई बस अब बनाना है तो इस तरह का pond बनाइए देखकर, लेकिन मैंने इनसे या इस चैनल से इंस्पायर होकर इस तरह का pond बनाया, ये आप वीडियो में मेंशन कर दिया कीजिए, बस इतना ही मैं चाहता हूँ। और मैं जिस मछली के लिए अभी D I Y pond बनाने जा रहा हूँ तो इसका कॉपी वीडियो बनाना आप बिल्कुल मत भूलना। मैं और मैं अपने ऑडियंस को सॉरी बोलना चाहूँगा क्योंकि ये सब चीज़ आपको सुनना पड़ा, लेकिन ये सब चीज़ बस उन्हीं लोगों के लिए जो कॉपी वीडियोस बनाते हैं मेरा देखकर। तो अब बिना देर के शुरू करते हैं इस वाले देसी D I Y fish pond को बनाना, और आप भी कर दो इस वीडियो को जल्दी से एक लाइक।
तो नया देसी D I Y fish pond बनाने के लिए मैंने ये नया टब खरीदा है। ये चालीस लीटर का टब है, काफ़ी अच्छा और काफ़ी बड़े साइज़ का ये टब है। एक्चुअली में मैं पचास लीटर का टब इस्तेमाल करता हूँ। इस तरह का आप देख सकते हैं यहाँ पर यहाँ पर जो टब है इस साइज़ का मैं इस्तेमाल करता हूँ टब। इनका लुक भी थोड़ा अलग है इससे, लेकिन हाइट दोनों का सेम ही है, बस इसका जो विड्थ है, चौड़ाई है, वो थोड़ा ज़्यादा है। सेम वही साइज़ का टब है, बस वो थोड़ा रेड में था, धूप के कारण उसका कलर फेड हो गया है, और ये ब्लू कलर का मैंने नया लिया है, धूप के कारण इसका भी एक दिन फेड ही हो जाएगा कलर, लेकिन कोई बात नहीं। इसमें जिस मछली को मैं रखने वाला हूँ, मैंने कम ही मछलियाँ लिया है, मैंने छः मछली लिया है, और वो छः मछलियाँ काफ़ी आसानी से इतने बड़े टब में, इतने बड़े pond में रह सकती हैं।
मैंने इस टब को अच्छी तरह से क्लीन कर दिया। अब इसे थोड़ा डेकोरेट करते हैं। यहाँ डेकोरेशन के लिए मैं ये
कलरफुल स्टोन यूज़ कर रहा हूँ। आज से पहले मैंने अपने किसी भी D I Y pond के अंदर ये कलरफुल स्टोन इस्तेमाल नहीं किया था, तो मैंने सोचा क्यों ना इस नए वाले pond को बाकी सभी pond से कुछ अलग लुक दिया जाए। मैं इस वाले pond के अंदर लाइव प्लांट इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ, सब कुछ आर्टिफिशियल होगा, लेकिन आप फिक्र मत करो, ये pond भी आपको काफ़ी पसंद आने वाला है। और मैं अपनी इन मछलियों को थोड़ा हाइडिंग स्पेस भी देने वाला हूँ। तो यहाँ पर मैं ये मटका इस्तेमाल कर रहा हूँ, मिट्टी का घड़ा। तो इसको लगाते हैं, मैं इसको एक किनारे पर लगाने वाला हूँ और कुछ ऐसा लुक देने वाला हूँ कि सारे स्टोन्स ऐसा लगे कि इसी घड़े से बाहर आ रहे हैं। तो वैसा मैंने लुक देने के लिए पत्थरों को थोड़ा स्प्रेड किया, फैलाया, एक जगह किया। कुछ बार ऐसा करने के बाद मुझे लगा कि ऐसा तो करना मुश्किल है थोड़ा, क्योंकि मेरे पास स्टोन्स कम है। मैंने दो के जी स्टोन खरीदा था, फिर भी ये कम पड़ गया। तो मैंने कुछ ऐसा लुक दे दिया। अब थोड़ा इस pond के अंदर हरियाली ऐड करते हैं। हरियाली भी आर्टिफिशियल होने वाला है, नकली हरियाली। तो मैंने यहाँ पर एक ये प्लास्टिक का प्लांट लिया है, ये काफ़ी सॉफ्ट भी है और काफ़ी अच्छा ये बड़ा साइज का है। और मछलियों भी और मछलियाँ भी चाहें तो इसके आसपास काफ़ी आसानी से छुप सकती हैं। काफ़ी अच्छा और काफ़ी बड़ा साइज़ का है। तो इसको मैंने घड़े के जस्ट पीछे, जस्ट बगल में यहाँ पर लगा दिया। तो अब पानी भरना शुरू करते हैं। पानी के प्रेशर से थोड़ा पत्थर इधर उधर भागने लगे। मुझे लगता है कि इन्हें नहाना, पानी में भीगना पसंद नहीं है, इनको यहीं पर रोक के रखूँगा। तो जब तक हमारे इस नए वाले pond के अंदर पानी भर रहा है तब तक आप इस वीडियो को लाइक करके इस चैनल को जल्दी से कर दीजिए सब्सक्राइब। मैं इस वीडियो पर एक हज़ार लाइक का टारगेट रख रहा हूं, तो प्लीज़ इस टारगेट को जरूर पूरा करवाइएगा। पानी तो भर लिया और काफ़ी सारा काम भी कर दिया, लेकिन एक काम करना मैं भूल गया, वो है एक छोटा सा छेद। ये मैं हर pond के अंदर करता हूँ, क्योंकि जब भी एक्स्ट्रा पानी होगा इसके ऊपर लेवल में जाएगा तो सारा एक्स्ट्रा पानी यहाँ से बह जाएगा। एक लेवल आपको इस तरह के pond में बनाकर रखना होता है। अगर आप इसको पूरा फिल कर देंगे तो मछलियाँ जंप करके बाहर गिर सकती हैं और फिर आपको पता ही है आगे क्या होगा। अब इसमें थोड़ा एंटी क्लोरीन और रॉक सॉल्ट डाल देते हैं। ये चीज़ भी बहुत ज़रूरी है अगर आप नया टैंक या इस तरह का नया pond सेटअप कर रहे हैं तो। और इन्हें जल्दी से मिक्स करके चलते हैं मछलियों को लाने। उम्मीद है आपको ये जगह याद होगा, ये टैंक्स और ये मछलियाँ मेरे याद होंगी। इस वाले टैंक के अंदर इस साइड में ये कॉर्नर खाली था, तो मैंने जितनी भी मछलियाँ खरीद कर लाया था सभी को यहाँ पर शिफ्ट कर दिया था। आपको याद होगा दो तीन दिन पहले मेरे यहाँ पर काफ़ी तेज़ बारिश हुआ था, ओले पड़े थे, जिसके कारण काफ़ी मेरा नुकसान हो गया था। तो मैं उसी समय ये pond बनाने वाला था, लेकिन उस चीज़ को देखकर मेरा मन थोड़ा ख़राब हो गया, तो मैंने इस प्रोजेक्ट को होल्ड पर डाल दिया और मछलियों को इस वाले टैंक के अंदर शिफ्ट कर दिया। यहाँ पर आपको ढेर सारी अलग अलग तरह की मछलियाँ दिखेंगी। ग्लो fish है, एंजल fish है, जीब्रा डैनियल्स है। मैंने ये तीन तरह की मछलियाँ लिया है और इनमें से मैं एक ही मछली को वहाँ पर शिफ्ट करने वाला हूँ। जो आप ऊपर के साइड देख रहे हैं ये जीब्रा डैनियल्स है और इनको मैं रखने वाला हूँ इसी टैंक के अंदर। मैंने स्पेशली इनको इसी टैंक के लिए लाया है। यहाँ पर आप देखिए एंजल से काफ़ी ज़्यादा डरते हैं, इसीलिए ऊपर के साइड ये घूमते रहते हैं बस। और एक जिब्रा डैनियल को एंजल्स ने इतना मारा कि वो टैंक से बाहर गिर गया। तो मैं नहीं चाहता कि ये एंजल्स मेरा और नुकसान करे, तो इसीलिए मैं इन्हीं एंजल को शिफ्ट करने वाला हूँ अपने नए देसी D I Y fish pond के अंदर। एक्चुअली वो pond इन्हीं का है जो मैंने अभी नया pond बनाया है, वो इन्हीं के लिए मैंने बनाया है। मैं काफ़ी टाइम से सोच रहा था कि एंजल fish के लिए एक नया pond बनाया जाए, तो मैंने Finally आज एंजल fish के लिए एक नया देसी D I Y angel fish pond बना ही लिया। मैं ढूंढ रहा था छोटी एंजल्स, लेकिन ये मुझे काफ़ी बड़े साइज़ की एंजल्स मिल गई। छोटी एंजल मैं इसलिए ढूंढ रहा था क्योंकि उनका प्राइस कम रहता है, लेकिन छोटी एंजल्स मुझे मिली नहीं, तो इसीलिए मैं छः बड़ी एंजल लेता आया। ये सभी बड़ी एंजल्स हैं और इनमें से मैंने एक दो मेल भी सेलेक्ट करके लाया है। मुझे एग्जैक्ट इस इनके बारे में उतना पता नहीं है, फिर भी मैंने ट्राई किया और कुछ मेल मैंने गेस करके लाया है। देखते हैं अगर पेयर बने तो हो सकता है आगे एंजल fish के ब्रीडिंग के ऊपर भी मैं वीडियो बनाऊं, लेकिन हो सकता है इस जगह पे ये एंजल्स ब्रीडिंग ना करे क्योंकि ये टैंक भी काफ़ी छोटा है और इसके अंदर काफ़ी सारी और दूसरी मछलियां हैं, तो ये आपस में लड़ती रहती हैं। और एंजल्स, एक दो एंजल्स का जो फिन है वो भी डैमेज हो गया है, ये आपस में बस लड़ती रहती हैं इस जगह पे। आप अभी भी देखिए ये एंजल ऊपर जा रही हैं वो जिब्रा डैनियल्स को मारने के लिए, तो जल्दी से इन्हें पकड़ते हैं। इसके बाद इस टैंक को मैं थोड़ा सेटअप करूंगा जिब्रा डैनियल्स के लिए। जिब्रा डैनियल्स को भी ब्रीड कराने का मेरा प्लान है, तो उसके बारे में मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। अभी इन एंजल्स को इस टैंक से पकड़ते हैं और मैं इन्हें इस डब्बे के अंदर रखते जा रहा हूँ एक एक करके। इन्हें इस छोटे वाले नेट से पकड़ना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन मैंने किसी तरह इन्हें Finally सभी को पकड़ ही लिया। तो ये रही हमारी सभी एंजल्स इस डब्बे के अंदर। अब इन्हें थोड़ा एक्लिमेट करते हैं। एक्लिमेशन का प्रोसेस पूरा हो गया। अब इन मछलियों को इनके नए घर के अंदर देसी D I Y angel fish pond के अंदर रिलीज कर देते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको इन्हें थोड़ा करीब से दिखा देता हूँ और आपके लिए मेरे पास एक टास्क है। आपको कमेंट करके बताना है कि इनमें से कौन सा मेल है, कौन सा फीमेल है, कितनी मेल है, कितनी फीमेल है। जल्दी से आप कमेंट करके बताओ। डब्बे वाला पानी बहाकर मैंने इन एंजल्स को इस नेट में कैच कर लिया और एक एक करके इन सभी को यहाँ पर रिलीज़ कर दिया। और ये क्या, एक एंजल इस जाली में फंस गई, इसे भी निकाल देते हैं। तो Finally हमारे इस नए देसी D I Y fish pond के अंदर एंजल fish आ गई। और काफ़ी समय पहले मैंने सोचा था कि एंजल fish के लिए मैं एक नया देसी D I Y fish pond बनाऊं, तो Finally ये pond बन ही गया। लेकिन एंजल fish मुझे लगता है कि थोड़ा उदास है कि वो इस नए जगह पे कैसे आ गई, और इनको लगता है कि ये नए जगह पे एडजस्ट होने में थोड़ा समय लगेगा। एंजल fish में यही है कि अगर आप एंजल fish को नए जगह पे शिफ्ट करते हैं तो वो बॉटम में जाकर बैठ जाती हैं, वो थोड़ा डरती हैं। लेकिन जब ये इस जगह पे सेट हो जाएंगी तो ये तो आपस में ही फाइट करते रहती हैं। ये आधे घंटे बाद का इनका अपडेट है। अभी भी ये एक जगह पे ग्रुप बनाकर बैठी ही हैं, ये ज़्यादा घूम फिर नहीं रही हैं। दूसरी मछलियों का जब मैं pond बनाता था और उनको शिफ्ट करता था वो तुरंत ही पूरा इधर उधर ऊपर नीचे घूमना शुरू कर देती थी, लेकिन ये एक जगह पर यहाँ पर बैठी हुई हैं सब साथ में। दो fishes आप देख सकते हैं एंजल्स इस प्लांट के नीचे जाकर छुपी हैं। तो इन्हें थोड़ा टाइम देते हैं, मुझे लगता है इनको थोड़ा टाइम लगेगा यहाँ पर एडजस्ट होने में। टैंक के अंदर भी ये थोड़ा डर रही थी जब मैंने शिफ्ट किया था। तो तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको यह नया देसी D I Y angel fish pond पसंद आया होगा। अगर आपको ये pond पसंद आया तो इस वीडियो पे एक हज़ार लाइक का टारगेट है, उसको जरूर पूरा करवाइएगा और इस वीडियो को शेयर करना भी बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। Okay bye.